उपस्तित बुदर्गों, माताओं बहनों, नोजवान साथियों और इस क्रशी प्रधान देश के उज्वल भविश्य दीद बच्चों मैं आजरनिये चौधरी देविलाज जी के और आपके मध्य में हाजिर रह करके वो जो आपको दिशा निर्देश दें और जिस सुकता से लगातार पांच घंटे तक इस कड़ती वी धूप में आप बैठे हुए हो मैं बादक बनना पसंद नहीं करूँगा मैं भाशन नहीं देना चाऊँगा बलके मैं सरव प्रथम आजरनिये चौधरी देविलाज जी का इस बात के लिए धन्यवाद करूँगा कि आखिरकार विपक्ष के सभी लोगों के उस आग्रे को उन्होंने मान करके आज के इस पवित्तर दिवस को संगर्ष दिवस के रूप में मनाने के लिए उन्होंने हामी भरी मैं उनका बहुत बहुत धन्यवाद करूँगा मैं इसके बाद मंच्पर बिराजमान इन सभी राश्न के महाननेताओं का जो उज्वल भारत भविश्य की कामना करते हुए देश को एक दिशा देने जा रहे हैं और मैं दावे के साथ एक बात कहने जा रहा हूँ वो दिन दूर नहीं जब भारत की मवजुदा राजनीती में परिवर्तन आएगा आज जो लोग मंच्पर बिराजमान है वो कल सत्ता पर बन करके बैठेंगे और जो लोग आज सत्ता में बैठे हुए हैं और जो इस देश के मैनत कश लोगों की खून पसिने की कमाई पर डाका डाल करके इस देश की संपत्ती को विदेशी बैंकों में जो जमा करा रहे हैं उन आर्थिक अपरादियों को जेल के सीख्चों के पीछे भी बंद होना पड़ेगा मैं आभार वैक्ट करता हूँ इन महाननेताओं का दिलों ने अपना बहु मुल्य समय खर्च करके यहां पर आकर के आप सब लोगों का होसला बढ़ाया मैं आभार वैक्ट करूँगा इस समागन के उन सभी आयोजिकों का शिरी मुलायम सिंग्धी का और दूसरे कारिये करताओं का जिनोंने लगातार परिश्रम करके भारत वरश का सही नक्षा हिंदुस्तान की बोट कलब पर एकत्रित करके आज केरेला से तामिल लाडू से मध्य परदेश से उडिसा से राजस्तान बिहार उत्रपरदेश सभी ही परदेश के लोग आज लाखों की संख्या में जिनोंने इस दिल्ली के अत्यासिक बोट कलब पर एकत्रित करके हम सब का आपस में समन्वाइल तापित किया देश और परदेश के नाम पर अखंडता का नारा देने वारे उस राजीव गांदी के मुँपर एक करारी सपत मारी जो देश तोड़ने का काम करता जा रहा है मैं उन सभी काये करताओं का आभार वेक्ट करूँगा जिनोंने लगातार बाईस दिन तक अंशक परिश्रम करके देश में एक नया नक्षा कायन करने की कोशिश की और मैं आभार वेक्ट करूँगा जन्तादल के उन स्वेम सेविकों का जिनें ग्रीन ब्रिगेड की संग्या दी जाती है जिनोंने इस सारे आयोजन को पूरी तरह से अच्छी तरह से अनुशासन में रख करके शांच जी प्रिय धंग से लगातार पांच धंग से तक इस सारी कारवाई को चलाने में एहम भूमिका निवाई है मैं धन्यवाद करूँगा बारत वरश के इन लको का मैनत कशों का जो कन्या कुमारी से लेकर कश्मीर तक और राजस्तान के उन तीलों से लेकर के हिमाल्य की चोटियों तक बसने वाले सभी लोग जो आप यहां एकत्रित हैं और जिनोंने यह अधरनिय नेताओं के उस कथन को स्विकार करके चादरी देविलाल जी के संगर्ष मैं जीवन से प्रेरना लेकर के इस देश की नाजनीती में परिवर्तन लाने का संकल्प लेने के लिए जो आप उपस्तित हुए है मैं आप सब लोगों का आभार इसलिए भी वेक्ट करूँगा प्रेस के भाई भारी संख्या में बैठे हुए है ये जितने लोग इहां पर एकत्रित है ये सब अपने साधनों से आए है पैदल चल करके आए है साइकलों पे चल करके आए है ट्रेक्टर्स राडियों में बैच करके आए है रेलों में बैच करके आए है इन्हें लाने का काम जिस परकार से केंदर की कॉंग्रेस पार्टी की सरकार किया करती है इस परकार का काम नहीं और ये मेरे कहने की जरूरत रही मैं दावे के साथ एक वाद कहने जा रहा हूँ ये विश्व की विशालतम रैली है सुनने में आया है कि कभी चीन में माओ ने एक रैली की थी जिसकी संचा साथ लाग थी और मुझे याद है सन 1978 में स्वर्गिये चादरी चरण सिंग के पवित्तर जर्म दिवस को जब हमने किसान दिवस के रूप में मनाया था पच्चीस लाग की संचा में लोग एक रित थे आज अपना रिकार्ड हम स्वेम तोड़ने जा रहे है आज की ये सबा उन दोनों सबाओं से विशाल है और विश्व के इत्यास में एक नामिशाल रह ली है मैं प्रेस के साथियों से एक बात कहना चाहूंगा कि दिल्ली के उस टेडियम तक हाग को इंसानी सर दिखाई देंगे तिल फैंकोगे जमें इन पे नहीं पड़ेगा कि अनुशासित धन से आज लोग बैटे हुए है मैं इस सब के लिए आज सब का हार दिखन्यवाद करता हूँ और मैं आज से केवल एक बात कहने साहूंगा मैं अदकश्क मेरे वरक के लोगों से मैं केवल एक अनुरोग करना चाहूंगा कि आज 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 के दाएं और बाएं और आज की आज के सामने ये जो बड़े बड़े महल बने हुए है इन महलों में बैठने वाले लोग हमारी किसमत का फैसला करते है लेकिन जो लोग इन महलों में बैठते है वो हमारे हमदर्द नहीं है जिरे हमारी समस्काओं का ग्यान नहीं है और यही एक कारण है किसान के गन्ने के दाम नहीं बड़े मजदूर की मजदूरी नहीं बड़ी लेकिन चीनी आसमान को छुती जा रही है किसान के अंदर में कुपास के दाम नहीं बढ़े तेलों के बीजों के दाम नहीं बढ़े तेल के दाम बढ़ते जा रहे है धी के दाम बढ़ते जा रहे है कपड़े के दाम बढ़ते जा रहे है मजदूर की मजदूरी नहीं बढ़ी सीमट के दाम बढ़ रहे है, इंजल के दाम बढ़ रहे है, ट्रेक्टर के दाम बढ़ रहे है, मोटर साइकल, स्कूटर के दाम बढ़ रहे है, खाद के दाम बढ़ रहे है, किरे मार दवाओं के दाम बढ़ रहे है जरूरियात जिन्दगी की उन सब चीजों के दाम बढ़ते जा रहे हैं जो मशीनों से पैदा होती है और हर उस चीज के दाम कम होते जा रहे हैं जो हम अपना पसीना भा करके धर्तीमा का सीना तीर करके पैदा करते हैं इसलिए मैं किसान साथियों से कंड्रोज करना चाहूंगा आज की कॉंग्रेस सरकार का मुख्या राजीव गांदी हर सतर पर फेल हो चुका है चाए वो आथिक मामला है चाए वो समाजिक मामला है चाए वो राजनेतिक मामला है चाए वो देश का आंत्रिक मामला है और चाए वो विदेशी नीती है आज सारे उपस्तित बुदर्गों माताओ बेहनों नोजवान साथियों और इस क्रशी प्रधान देश के उजवल भविशदीद बच्चों मैं आजरनिये चौदरी देविलाज जी के और आपके मध्य में हाजिर रह करके वो जो आपको दिशा निर्देश दें और जिस उत्सुकता से लगातार पांच घंटे तक इस कड़तीवी धूप में आप बैठे हुए हो मैं बादक बनना पसंद नहीं करूँगा मैं भाशन नहीं देना चाहूँगा बलके मैं सरव प्रथम आजरनिये चौदरी देविलाज जी का इस बात के लिए धन्यवाद करूँगा कि आखिरकार विपक्ष के सभी लोगों के उस आग्रे को उन्होंने मान करके आज के इस पवित्तर दिवस को संगर्ष दिवस के रूप में मनाने के लिए उन्होंने हामी भरी मैं उनका बहुत बहुत धन्यवाद करूँगा मैं इसके बाद मंच्पर बिराजमान इन सभी राश्न के महाननेताओं का जो उज्वल भारत भविश्य की कामना करते हुए देश को एक दिशा देने जा रहे हैं और मैं दावे के साथ एक बात कहने जा रहा हूँ वो दिन दूर नहीं जब भारत की मवजुदा राजनीती में परिवर्तन आएगा आज जो लोग मंच्पर बिराजमान है वो कल सत्ता पर बन करके बैठेंगे और जो लोग आज सत्ता में बैठे हुए हैं और जो इस देश के मैनत कश लोगों की खून पसिने की कमाई पर डाका डाल करके इस देश की संपत्ती को विपक्विदेशी बैंकों में जो जमा करा रहे हैं उन आर्थिक अपरादियों को जेल के सीख्चों के पीछे भी होना पड़ेगा मैं आभार वेक्ट करता हूँ इन महाननेताओं का जिनों ने अपना बहु मुल्य समय खर्च करके यहां पर आकर के आप सब लोगों का होसला बढ़ाया मैं आभार वेक्ट करूंगा इस समागन के उन सभी आयोजिकों का शिरी मुलायम सिंग्धी का और जिनोंने लगातार परिश्रम करके भारत वरश का सही नक्षा हिंदुस्तान की बोट कलब पर एकत्रित करके आज केरेला से तामिल लाडू से मध्य परदेश से उडिसा से राजस्तान बिहार उत्रपरदेश सभी ही परदेश के लोग आज लाखों की संख्या में जिनोंने इस दिल्ली के अत्यासिक बोट कलब पर एकत्रित करके हम सब का आपस में समन्वाइल तापित किया देश और परदेश के नाम पर अखंडता का नारा देने वारे उस राजीव गांदी के मूँ पर एक करारी जपत मारी जो देश तोड़ने का काम करता जा रहा है मैं उन सभी कारिय करताओं का आभार वेक्ट करूँगा जिनोंने लगातार बाईस दिन तक अंशक परिश्रम करके देश में एक नया नक्षा कायन करने की कोशिश की और मैं आभार वेक्ट करूँगा जन्तादल के उन स्वेम सेविकों का जिनें ग्रीन ब्रिगेड की संग्या दी जाती है जिनोंने इस सारे आयोजन को पूरी तरह से अच्छी तरह से अनुशासन में रख करके शांजी प्रिय धंग से लगातार पांच धंटे तक इस सारी क पार रवाई को चलाने में एहम भूमिका निवाई है मैं धन्यवाद करूँगा बारत वरस के इन लको का मैनत कशों का जो कन्या कुमारी से लेकर कश्मीर तक और राजस्तान के उन तीलों से लेकर के हिमाले की चोटियों तक बसने वाले सभी लोग जो आप यहां एकत्रित हैं और जिनोंने यह अधरनिय नेताओं के उस कथन को स्विकार करके चादरी देविलाल जी के संगर्शमय जीवन से प्रेरना ले करके इस देश की नाजनीती में परिवर्तन लाने का संकल्प लेने के लिए जो आप उपस्तित हुए हैं मैं आप सब लोगों का आभार इसल अपने साधनों से आए हैं पैदल चल करके आए हैं साइकलों पे चल करके आए हैं ट्रेक्टर ट्राडियों में बैच करके आए हैं रेलों में बैच करके आए हैं इन्हें लाने का काम जिस परकार से केंदर की कॉंगर्स पार्टी की सरकार किया करती है इस परकार का काम नही और ये मेरे कहने की जरूरत रही मैं दावे के साथ एक वाद कहने जा रहा हूँ ये विश्व की विशालतम रैली है सुनने में आया है कि कभी चीन में माओ ने एक रैली की थी जिसकी संचा साथ लाग थी और मुझे याद है सन 1978 में स्वरगिये चादरी चरण सिंग के पवित्तर जनम दिवस को जब हमने किसान दिवस के रूप में मनाया था पच्चीस लाग की संचा में लोग एक गत्री थे आज अपना रिकार्ड हम स्वेम तोड़ने जा रहे हैं आज की ये सबा उन दोनों सबाओं से विशाल है और विश्व के इत्यास में एक नामिशाल रह ली है मैं प्रेस के साथियों से एक बात कहना चाहूंगा कि दिल्ली के उस टेडियम तक आज को इंसानी सर दिखाई देंगे तिल फैंकोगे जमीन पे नहीं पड़ेगा कि अनुशासित धन से आज लोग बैटे हुए है मैं इस सब के लिए आज सब का हार दिखन्यवाद करता हूँ और मैं आज से केवल एक बात कहने चाहूंगा मैं अदकश्क मेरे वरक के लोगों से मैं केवल एक अनुरोग करना चाहूंगा कि आज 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 के दाएं और बाएं और आज की आज के सामने ये जो बड़े बड़े महल बने हुए है इन महलों में बैठने वारे लोग हमारी किसमत का फैसला करते है लेकिन जो लोग इन महलों में बैठते हैं वो हमारे हमदर्द रही है जिने हमारी समस्वाओं का ग्यान नहीं है और यही एएक करन है किसान के गन्ने के दाम नहीं बड़े मज़दूर की मज़दूरी नहीं बड़ी लेकिन चीनी आस्मान को छूती जा रही है किसान के अंदर में कुपास के दाम नहीं बढ़े तेलों के बीजों के दाम नहीं बढ़े तेल के दाम बढ़ते जा रहे है धी के दाम बढ़ते जा रहे है कपड़े के दाम बढ़ते जा रहे है मजदूर की मजदूरी नहीं बढ़ी सीमट के दाम बढ़ रहे है इंजल के दाम बढ़ रहे है ट्रेक्टर के दाम बढ़ रहे है मोटर साइकल स्कूटर के दाम बढ़ रहे है फाद के दाम बढ़ रहे है किरे मार दवाओं के दाम बढ़ रहे है जरूरियात जिन्दगी की उन सब चीजों के दाम बढ़ते जा रहे है जो मशीनों से पैदा होती है और हर उस चीज के दाम कम होते जा रहे हैं जो हम अपना पसीना भा करके धर्ती मा का सीना तीर करके पैदा करते हैं इसलिए मैं किसान साथियों से कंडरोज करना चाहूंगा आज की कॉंग्रेस सरकार का मुख्या राजीव गांदी हर सतर पर फेल हो चुका है चाए वो आथिक मामला है, चाए वो समाजिक मामला है, चाए वो राजनेतिक मामला है चाहे वो देश का आंत्रिक मामला है और चाहे वो विदेशी नीती है